नमस्कार न्यूस वानेशन देख़रे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ रश्मी नेता परतिपक्ष तिजश्वी यादव से मुलाकात करने के बाद चिराग पासवान सीधा जृतनरामान जी के पास पहुंचे हैं आपको बताएं कि 12 सतंबर को स्वरगिये रामविलास पासवान की बरसी है ऐसे में खुच चिराग पासवान हर किसी को नियूता देने के लिए पहुंच रहे हैं उनकी तरफ से श्रधांजली कारिकरम का आयोजन किया जा रहा है और इसी को लेकर चिराग पासवान अब अपन चिराग पासवान जितन राम मांची के आवास पर उनसे मुलाकात कर रहे हैं तो आपको बताएं कि 12 सतंबर को स्वरगिये रामविलास पासवान की बरसी है इसको लेकर चिराग पासवान की तरफ से श्रधांज की कारिकरम का आयोजन किया जा रहा है और पर देखने के लिए पहुंच रहे हैं आपको बताएं कि चुराख पासवान ने भी खुद कहा कि मैं हर किसी से मिलूँगा और मैं सब भी राचनेतिक दलों के नेताओं को नेता दूँगा ताकि वो रामिलास पासवान के बरसी पर पहुंच सके तो ये एक्स्क्लूसीव तस्वीरे न्यूस वानेशन आपको दिखा रहा है जब चुराख पासवान जृतन रामान जी से मुलाकात कर रहे हैं आपको बताएं कि इससे पहले वो तेश्वी आदफ से मिले और कई तरह की बाते भी वहाँ पर देखने को मुली एक तरफ तेश्वी यादफ की तरफ से ये भी कहा गया है कि अब वो चुराख पासवान के साथ रहेंगे चुराख पासवान को अपना समर्थन देंगे तो वहीं अब ये भी तस्वीरे निकल कर सामने आई जब सीधा रावरी आवास से निकल कर चिराक पासवान जुतन रामान जी के आवास पर पहुंचे है हम के कई बरे नीता वहाँ पर मौझूद है दानुश रिजवान है जुतन रामान जी है और वहाँ पर खुद चिराक पासवान न्योता देने के लिए गए है तो राम दलास पासवान की बरसी को लेकर बड़ा आयोजन चुराग पासवान की तरफ से किया जा रहा है आपको बताएं कि 12 सतंबुर को श्रधांचली कारिकरम होने है और उसी को लेकर तयारिया चुराग पासवान की तरफ से की जा रही है हर किसी से चुराग पासवान खुद मिल रहे हैं उनको नियोता दे रहे हैं ऐसे में ये इसक्रूसिव तस्वीरे दिकल कर सामने आई है जब चुराग पासवान जुत्रामान जी के आवास पर खुद उन्हें नियोता देने के लिए पहुचे हैं फिदाकलेतना ही जाद व्यक्तिगत तौर पर एक पारिवारिक कारिक्रम उसके लिए मैं इनको आमंत्रेद करने आया हूं आगे के जो राजनितिक जो सवाल है मुझे लगता है उसके लिए ये उच्छे समय नहीं जगा नहीं है उसकी चर्चा हम लोग भविश्य में करेंगे पर व्यक्तिगत आवालेक का लगता तौर करेंगे ये ये जो नहीं है उसके लिए वालेक का लाता है